Hello everyone, welcome back to my channel. मेरी चैनल पे आप सभी का स्वागत है। हमारे बड़े बुज़ुर्ग हमेशा से बोलते आए हैं कि विंटर में आप अपने शरीर का ध्यान रखेंगे तो पूरे साल आपके शरीर में इतनी शक्ति रहेगी, इतनी ताकत रहेगी। और सब लोग आज भी ये फॉलो करते हैं, सब लोग विंटर में अच्छा अच्छा खाते। तो स्किन के बारे में भी ऐसा ही है, विंटर में आप आपकी स्किन की अच्छे से केयर करेंगे तो पूरे साल आपकी स्किन इतनी अच्छी रहेगी। और इसका एक रीज़न भी है, हमारी स्किन जो तीन टाइप की होती है, नॉर्मल, ड्राई और ऑयली, तो हर एक की स्किन विंटर में ड्राई हो जाती है। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को वो ही दिखाने वाली हूँ कि सिर्फ दो चीज़ों का यूज़ करके आप पूरा विंटर आपकी स्किन की केयर करके आप ग्लो पा सकते हो। मैं आपको दिखाती हूँ विटामिन ई ऑयल। ये देखो, ये विटामिन ई की कैप्सूल है। ये आपको कोई भी आपके आसपास जो भी मेडिकल स्टोर होता है वहाँ से आपको इजीली मिल जाएगी। दूसरा आलमंड ऑयल, ये आलमंड ऑयल भी आपको मेडिकल स्टोर में से मिल जाएगा। ये हंड्रेड रुपीज़ का आता है। और ये जो विटामिन ई कैप्सूल है ये आपको थर्टी रुपीज़ में मिल जाएगी। सिर्फ ये दो ही चीज़ों से पूरा विंटर आप आपकी स्किन की केयर अच्छे से कर सकते हो। और ये लगाने के बाद डे बाय डे आपकी स्किन की क्वालिटी इतनी अच्छी हो जाएगी, आपकी स्किन में से पिगमेंटेशन चला जाएगा, डार्क सर्कल जो आंखों के आसपास होता है वो रिमूव हो जाएगा और जो हमारी नेचुरल स्किन होती है वो स्किन आपको मिल जाएगी। जो, जो डेड स्किन होती है वो रिकवर हो जाएगी, आपकी स्किन इतनी गोरी हो जाएगी, इतनी शाइनी हो जाएगी, स्किन में इतना मॉइस्चर आ जाएगा कि आपको और कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये कैप्सूल इतनी थिक होती है कि आप डायरेक्ट आपके फेस पे अप्लाई नहीं कर सकते हो, क्योंकि ये इजीली पेनिट्रेट भी नहीं होगा और आपको इतना अच्छा रिजल्ट भी नहीं मिलेगा। और आप डायरेक्ट अप्लाई करेंगे तो रेसेस भी आ सकते हैं, क्योंकि कई लोगों की स्किन इतनी सेंसिटिव होती है। तो आपको मैं एक तरीका दिखाती हूँ। ये पूरी आपको विटामिन ई कैप्सूल का एक पैकेट लेना है और ये आलमंड ऑयल लेना है और आपको ये दोनों मिक्स करना है। और इसका कोई पक्का मेजरमेंट नहीं है कि आप लोगों को कितना लेना है, आप अपने हिसाब से ले सकते हो। और इसके लिए सबसे पहले आपको एक छोटी सी बॉटल लेनी है। ये बॉटल आपको ग्लास की लेनी है और इसके अंदर आपको ये दोनों ऑयल मिक्स करना है। मैं आपको दिखाती हूँ। इसके अंदर आपको ये बादाम ऑयल पूरा हाफ बॉटल भर देना है। ये ऑयल आप आपके हाथ पैर सब जगह लगा सकते हो। फिर आपको इसके अंदर पूरा ये जो विटामिन ई ऑयल का पैकेट है वो मिक्स करना है।
आपको ये जो पिन है इससे आपको कैप्सूल के अंदर ऐसे होल करना है। फिर एक एक करके पूरे बॉटल में ये आपको तो आपको सब कैप्सूल इसके अंदर मिक्स करना है। देखो almond oil और vitamin E capsule मैंने दोनों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब आपको आपके फेस पे कैसे अप्लाई करना है वो मैं दिखाती हूँ। अगर आपके पास ये almond oil ना हो तो आप जो हम खाने में coconutoil का जो यूज़ करते हैं उसका भी यूज़ कर सकते हो। और ये ऑयल की कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन जिसकी स्किन ज़्यादा ऑयली है या सेंसिटिव है वो लोगों को शायद कोई बार रेसिस आ सकते हैं, तो आप लोग अवॉइड कर सकते हैं। आप ये एक या दो बार अप्लाई करेंगे तो ही आपको पता चल जाएगा कि ये ऑयल आपको सूट करता है कि नहीं। और मैं मेरी बात करूँ तो पूरी मेरी लाइफ मैंने सिर्फ ये दोनों चीज़ें मेरे फेस पे लगाई है और मेरी स्किन को हेल्दी रखा है। चलो मैं वीडियो स्टार्ट करती हूँ और आप लोगों को दिखाती हूँ कि ये कैसे अप्लाई करना है। इसके लिए सबसे पहले आपको आपका फेस अच्छे से क्लीन करना है। आप टोनर से भी क्लीन कर सकते हो, क्लींजिंग से कर सकते हो, आप जो वेट टिश्यू होते हैं उससे भी कर सकते हो, और मैं गुलाब जल से करती हूँ। मैंने मेरी पहली एक वीडियो में आप लोगों को बताया था कि गुलाब जल हम जो rose water होता है वो हम घर बैठे कैसे बना सकते हैं। इसके लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी। आप ये जो वेट टिश्यू है इससे भी आपका फेस क्लीन करके ये अप्लाई कर सकते हो। मैं दोनों तरीक़ों से आपको दिखाती हूँ कि आपको ये कैसे क्लीन करना है आपका फेस। सबसे पहले आपको ये वेट टिश्यू लेके पूरे फेस आपका क्लीन करना है। और मैं आपको दूसरा तरीका दिखाती हूँ, ये rose water. आपको ऐसा एक टिश्यू लेना है और rose water आप डायरेक्ट अपने फेस पे ऐसे भी अप्लाई कर सकते हो और आप ऐसे भी अप्लाई कर सकते हो। आप टिश्यू में लेके भी अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहले आपको ये चार या पांच ड्रॉप लेके ऐसे डॉट करना है। फिर आपको आपके फिंगर से पाँच मिनट ऐसे मसाज करना है।
ये ऑयल आपको सोते वक्त लगाएंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि पूरी रात आपके फेस पे ये रहेगा, ये आपकी स्किन में अच्छे से चला जाएगा, तो आपको सुबह उठ के ये रिमूव करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको मिरेकल इफेक्ट मिलेगी, आपकी स्किन इतनी अच्छी हो जाएगी, आपको दो ही दिन में पता चल जाएगा कि इसका कितना ज़्यादा बेनिफिट है। आपको सिर्फ ये चार या पाँच मिनट मसाज करना है, फिर आपको सुबह उठ के सिर्फ वाटर से अपना फेस क्लीन करना है। आप ये ऐसे हाथ या पैर सब जगह लगा सकते हो। अगर आपके पास रात को लगाने का टाइम नहीं है या आपको रात को लगाने में आप कंफर्टेबल नहीं हो तो आप दिन में भी ये लगा सकते हो। दिन में आपको लगाकर आपके फेस पे थर्टी मिनट्स रखना है, फिर आप गीले कॉटन से पोंछ देना है अपना फेस। प्लीज़ आप अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, क्योंकि आप लोग लाइक करेंगे, अच्छी अच्छी कमेंट्स करेंगे तो मुझे ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा। और इसका तो मेरा गारंटी है, आपको पक्का इतना बेनिफिट मिलने वाला है। तो आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आप लोगों की स्किन भी कैसे हुई।